नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। होलाष्टक फाल्गुन शुक्ल पक्ष की अष्टमी से शुरू होकर फाल्गुन शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तक रहता है, यानी इस बार 15 मार्च 2019 से शुरुआत हो रहा है होलाष्टक का। अष्टमी तिथि से शुरू होने के कारण इसे होलाष्टक कहते हैं। और अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो होली आने की पूर्व सूचना होलाष्टक से ही प्राप्त होती है। इसी दिन से होली उत्सव के रूप में होलिका दहन की तैयारी भी शुरू हो जाती है। दोस्तों, होलाष्टक के दौरान सभी ग्रह उग्र स्वभाव में रहते हैं, जिसके कारण शुभ कार्यों का अच्छा फल नहीं मिल पाता है। और होलाष्टक आरंभ होते ही हमारे प्राचीन काल में होलिका दहन वाले स्थान पर साफ सफाई किया जाने लगा है, लगा, लग जाता है। लेकिन ये होलाष्टक जो है एक दिन का पर्व नहीं है, बल्कि आठ दिनों का पर्व है। क्योंकि इस दौरान सभी ग्रह यानी होलाष्टक के दौरान अष्टमी के दिन चंद्रमा, नवमी के दिन सूर्य, दसवीं को शनिदेव, एकादशी को शुक्रदेव, द्वादशी को गुरु बृहस्पति, त्रयोदशी को बुधदेव और चतुर्दशी को मंगलदेव, साथ ही साथ पूर्णिमा को राहु उग्र स्वभाव में रहते हैं। तो इन ग्रहों के उग्र होने के कारण मनुष्य के निर्णय लेने की क्षमता कमजोर हो जाती है और जिसके कारण कई बार गलत निर्णय ले लेते हैं, इसके कारण हानि की आशंका बढ़ जाती है। अब जिनकी कुंडली में नीच राशि में चंद्रमा वृश्चिक राशि का जातक हो तो चंद्र छठे या आठवें भाव में है तो उन्हें कई दिनों तक अधिक सतर्कता बरतनी चाहिए। वैसे तो ये बहुत लंबी चौड़ी चीज़ें, इन्हें हम छोड़ देते हैं। अगर हम भारतीय मुहूर्त विज्ञान और ज्योतिष शास्त्र की बात माने तो प्रत्येक कार्य शुभ मुहूर्तों को अच्छे से देख लेने के बाद ही करनी चाहिए, ताकि कोई भी बाधा ना आए और उत्तम फल की प्राप्ति हो। इस धर्म धुरी से भारतीय भूमि में प्रत्येक कार्य को सुसंस्कृत समय में किया जाता है, ऐसा तो आपको पता है। और शुभ समय का निर्धारण किया जाता है हमारे इस ज्योतिष शास्त्र को ही देख के। तो ऐसे में जैसे गर्भाधान है, विवाह है, नामकरण, चूड़ाकरण, विद्यारंभ या गृह प्रवेश, निर्माण, तमाम तरह के जो शुभ कार्य हैं, इसका समय हमारे ज्योतिष के अनुसार ही निश्चित किया जाता है। लेकिन इस समय जो होलाष्टक है, इसके बाद से ज्योतिष की दृष्टि से अशुभ दृष्टियां शुरू हो जाती है और इसी कारण से विवाह, गर्भाधान, गृह प्रवेश, निर्माण आदि शुभ कार्य वर्जित हो जाते हैं। तो इन आठ दिनों को माना जाता है अशुभ। मान्यता है कि भक्त प्रहलाद नारायण भक्ति से क्रुद्ध होकर हिरण्यकश्यप ने होली से पहले के आठ दिनों में प्रहलाद को अनेकों प्रकार के कष्ट दिए थे और तभी से भक्ति पर प्रहार के इन आठ दिनों को हिंदू धर्म में अशुभ माना जाता है।
हमारे अगर शास्त्रों की माने तो होलाष्टक के पीछे कुछ कारण है। भगवान शिव की तपस्या को भंग करने के लिए जब कामदेव ने शिव जी के सामने प्रकट हुए तो कामदेव को भगवान शिव ने फाल्गुन पक्ष की अष्टमी तिथि को भस्म कर दिया था। तब संसार में शोक की लहर फैल गई थी और इस वर्ष होलाष्टक 15 फरवरी से 2019 से प्रारंभ होकर 21 मार्च 2019 को समाप्त होंगे। और इस समय विशेष रूप से विवाह, नए भवन का निर्माण, नए कार्यों की आरंभ नहीं करनी चाहिए, ऐसा हमारे ज्योतिष शास्त्र का कथन है। और इन दिनों में किए गए कार्यों से कष्ट, पीड़ा और विवाह आदि संबंध विच्छेद, कलह जैसी समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। होलाष्टक के दिनों में किए गए व्रत और किए गए दान से जीवन के कष्टों से मुक्ति मिलती है और भगवान का आशीर्वाद भी मिलता है। कहते हैं इस दिन वस्त्र, अनाज और अपने इच्छा अनुसार कुछ आप द्रव्य का दान कर सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे। हर हर महादेव।